भारत के महाराष्ट्र में सह्याद्रि पहाड़ों के ऊपर स्थित mulher killa युद्धों और शासकों से भरा एक समृद्ध इतिहास समेटे हुए है। ऐतिहासिक संदर्भों से पता चलता है कि किले का अस्तित्व चौदहवीं शताब्दी की शुरुआत में हो सकता है। पुराणों जैसे प्राचीन ग्रंथों में इसका संभावित उल्लेख मिलता है। बागुल राजवंश, जिन्होंने 1308 से 1619 ईस्वी तक बगलान क्षेत्र, जिसे पहले बागुलगेद कहा जाता था, पर शासन किया था, को किले के निर्माण का श्रेय दिया जाता है। उनके शासनकाल के दौरान किले को मुल्हेर मुथ नाम मिला, जिसका अनुवाद तलवार हथा है, जो इसके रणनीतिक महत्व को दर्शाता है। सत्रहवीं शताब्दी में किले को कई बार बदलते देखा गया। बागुल राजवंश के बाद मुगलों ने इस क्षेत्र पर अधिकार कर लिया। मराठा सम्राट छत्रपति शिवाजी महाराज, जो अपनी गुरिल्ला युद्ध रणनीति के लिए जाने जाते हैं, ने मुगलों के खिलाफ अपने अभियानों में किले के महत्व को पहचाना। सोलह में अवैतनिक वेतन के कारण किले के भीतर एक सैनिक की हड़ताल ने एक अवसर पैदा किया। शिवाजी महाराज ने इस असंतोष का फायदा उठाया और अपना बगलान अभियान शुरू किया। हालांकि 1671 में मुल्हेर पर प्रारंभिक हमला सफल नहीं रहा, लेकिन फरवरी 1672 में मराठों ने पास के सलहेर किले पर कब्जा कर लिया। इस रणनीतिक कदम ने उन्हें इस क्षेत्र में पैर जमाने में मदद की और अंततः उन्होंने मुल्हेर पर भी कब्जा कर लिया और इसे मराठा साम्राज्य में शामिल कर लिया। हालांकि किले का नियंत्रण कुछ समय तक मराठों और मुगलों के बीच झूलता रहा। अंततः अंग्रेजों ने किले पर कब्जा कर लिया और भारत की स्वतंत्रता के बाद यह भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के नियंत्रण में आ गया। आज mulher killa एक ऐतिहासिक स्मारक के रूप में खड़ा है, जो आसपास के परिदृश्य के शानदार दृश्य पेश करने वाला एक लोकप्रिय ट्रैकिंग गंतव्य है। किले के चारों ओर स्थानीय पौराणिक कथाएं और लोक कथाएं हैं, जो इसके रहस्य को बढ़ाती हैं। किले की वास्तुकला इस पर कब्जा करने वाले विभिन्न शासकों को दर्शाती शैलियों का मिश्रण दर्शाती है। किले परिसर के भीतर पानी के कुंड, भंडारण कक्ष और वॉच टावर के अवशेष अभी भी दिखाई देते हैं। और भी किले से जुड़ी जानकारी और इतिहास के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल HISTORICAL BHARAT को सब्सक्राइब और शेयर करें।